यूजर का input किसी भी software का एक बहुत ही एहम पार्ट होता है Java programming के अंदर भी आप लोग user से input ले सकते हो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Java programming में किस तरह से एक user से आप लोग input ले सकते हो और उसी के साथ साथ किस तरह से आप लोग user जो भी keyboard से टाइब कर रहा है उसको एक variable के तौर पर जाव में स्टोर कर सकते हो तो यही सब चीजे हम लोग एक स्प्लोर करेंगे एक scanner class होती है किस तरह से एक integer के रूप में आप लोग को लेना है value को किस तरह से एक floating point number के रूप लेना एक value को यह सारी की सारी चीजे हम इस वीडियो में discuss करने वाले हैं और उसे के साथ साथ एक exercise भी मैं आप लोग को जल्दी देने वाला हूँ इसी चीज पर तो बहुत ध्यान से देखना है इस वीडियो को और notes आप लोग को मैंने दे दिये है notes, source code, सब कुछ upload करके मैं link के नीचे description या फिर pinned comment में कहीं मिल जाएगा आपको देख लेना, सब मैं आप लोग को code, notes, cheat sheet जो बनाई थी मैंने पहले वीडियो में उस सब चीज़े जो है मैंने आप लोग को नीचे description में link डालके दे दिया है चलिए वीडियो को start करते है तो guys, यह रहा हमारा IntelliJ idea मैं आपर क्या करूँगा, एक नई फाइल बना लोगा सबसे पहले और मैं आपर जैसे naming convention पिछले वीडियो में रखा था कि cwh04-literals.java यहाँ पर मैं जल्दी से एक नई फाइल बना लेता हूँ जिसका नाम में रख ले नर्माला हूँ 05, sorry, cwh-05-taking-input और .java automatically बन जाएगा फिर इसके बाद मैं आपर shift-enter दबाऊँगा, नई लाइन पर मैं आजाऊँगा और मैं आपर main लिखूँगा, मेरा main method भी आजाएगा और मैं उसके बाद यहाँ पर s-o-u-t-sout लिखूँगा तो system.out.println लिखने के बजाए आप यहाँ पर south लिख सकते हो, यह एक shortcut है आपको पूरा लिखने की ज़रूरत नहीं है, कि आर बार आप लिखने की ज़रूरत नहीं है उसके बाद एक बार आपने run कर लिया तो आप यह दबा सकते हो, ठीक है तो it works लेको यहाँ पर run हो कि आ गया है अब notes में चलते हैं, जो कि यह ने आप लोग के लिए बनाए है और जल्दी से हम लोग यहाँ पर सीधा आ जाते हैं, reading data from the keyboard वाले पार पर तो किस तरह से scanner class को use करना है यह अब लोग हम लोग चलके जल्दी से देख लेते हैं यहाँ और आप लोग देखो यहाँ पर मैं इसको minimize कर देता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ, taking input from the user, ठीक है shift enter दबाया, नीचे आ जाँगा, मैं shift enter दबाऊंगा तो new line में और यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या करूँगा, scanner को import करूँगा अगर आपको यह वाला वीडियो याद है, जो कि मैंने बनाया था, video number second, ठीक है इसमें मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से बताया था कि जावा के अंदर, कुछ import statements होते है और हमने लेकिन ज्यादा बात नहीं करी थी, उन import statements की मैं आप लिखूँगा, import java.util.scanner, ठीक है क्या मैंने लिखा, java.util.scanner, इससे क्या होगा, scanner class को मैंने import कर लिया है ठीक है, अभी आप लोग ये भूल जाओ, क्या java, क्या .util.scanner, बस इतना समझ लो कि हमने कुछ external code जो है, उसको import किया है, ठीक है, मैंने आपर external code को import किया है और यहाँ पर scanner class को अब मैं use कर सकता हूँ, यहाँ project पर click करूँगा तो जगा बन जाएगी थोड़ी यहाँ पर मैं भी क्या करूँगा, मैं आपर कुछ इस तरह से लिखूँगा, मैं लिखूँगा यहाँ पर scanner, case sensitivity को ध्यान में रखना, कभी small scanner मत लिख देना, बहुत सारे लोग error मेरे पास यही लेकर आते हैं, स्मॉल S लिख दिया, capital S की जगा, system dot order print element में P capital कर दिया, यह L capital कर दिया, नहीं जैसे लिखा है, जैसे बताया जा रहा है, वैसे वैसे आपको करना है, और initially आप लोग को यह चीज़े मुश्किल लग सकती है, बड़ जैसे आप लोग इसको करते जाओगे, वैसे वैसे आप लोग खुदी समझ जाओगे, यह चीज़ कितनी आसान है, ठीक है, अब यहाँ पर input लेने के लिए keyboard सबसे पहले मुझे एक नया scanner object बनाना पड़ेगा, तो मैं आपर क्या गरूँगा, लिखूँगा, scanner sc is equal to new scanner, अभी जो sc मैंने लिखा है, इसका नाम कुछ भी हो सकता है, sc for scanner है, लेकिन कुछ भी हो सकता है, ठीक है, इसका नाम आप अपनी मर्जी का keyboard के input को लेना चाता हूँ, मैंने ये notes में आप लोग के लिख दिया, कि कि यहां भूल ना जाओ, read from the keyboard, तो system.in से हम ये specify करते हैं, कि हम keyboard से read करने वाले है, यावर आप देखो, in order to read data from the keyboard, Java is a scanner class, scanner class has a lot of methods, बहुत सारे methods होते हैं scanner class में, आपके keyword से data को read करने के लिए, ठीक है उन में से एक method है nextint, जो कि एक integer को ले लेता है, जैसे keyword से input किया जाता है integer, example आप लोग को देता हूँ, मैं यापर एक south लगाऊंगा, यापर लिखाऊंगा, यापर लिखाऊंगा, enter number one, ठीक है, और उसके बाद मैं यापर south लगाऊंगा, और मैं यापर क्या लिखाऊंगा मैं आपर लिखाऊंगा, enter number two, ठीक है, number one और number two मैंने आपर इस तरह से print कर दिया, अब मैं क्या करूँगा, मैंने number one और number two तो print कर दिया है यापर, मैं अब यहाँ पर कहूँगा, int a is equal to, और मैं आपर लिखाऊंगा, sc dot, और nextint, ठीक है, अब वो next byte हो सकता है, अगर मैं integer ल इस्तेबाल करूँगा, तो मैंने आपर nextint को select कर लिया, और semi colon java में आप लगाना ना भूले, हर statement को termination java programming में semi colon से होता है, semi colon अगर आपका miss हुआ, तो आप लोग को error मिलेगा, तो जो भी code हम यहाँ लिख रहे है, main के अंदर, एक-एक statement semi colon से terminate होता है, जिससे यह पता चल to sc.nextint मैंने आपर लिखा, तो क्या होगा, जो भी integer enter करेगा, कोई भी keyboard से, तो क्या होगा, वो एक एंदर आजाएगा, similarly क्या होगा, कि मैं इसको copy paste करूँगा, यहाँ पर, मैंने जो int a is equal to लिखा, इसको मैं int b is equal to लिख दूँगा, और second number जो है, वो b में आ जाएगा, और यहाँ पर मैं लिख दूँगा, क्या, प्लस करूँगा, या फिर मैं एक काम करता हूँ, मैं system.out.println करता हूँ, यहाँ पर एक लिखता हूँ, और उसके बास system.out.println, दूसरा लिखता हूँ, उसको मैं sum लिख देता हूँ, कुछ इस तरह से, ठीक है, मैंने आपर sum ल का एक object बनाया अब आप लोग खोगे यार यह क्या चीज है यह कैसा scanner new क्या है scanner क्यों लिखा यहाँ पर तो इसको थोड़ा सा breakdown करूँगा लेकिन एक warning के साथ breakdown करूँगा कि यह आपको पूरा समझने की अभी ज़रूरत नहीं है चुकि हम object oriented programming को आगे देखेंगे देखो object oriented programming म क्या होता है एक class होती है और उन classes से objects बनाये जाते हैं for example जब आप exam दे रहे होते हो तो answer sheets होती है जोकि खाली answer sheets होती है जोकि examiner के पास बहुत सारी होती है आप उन answer sheets को लेकर क्या करते हो उनमें भरकर answer sheets को लेकर आप actual अपने submissions बनाते हो तो जो submissions हैं आपके यानि कि जिसमे जो कि एक जैसी दिखती है, सारी sheets यो examiner लेकर बैठा हुआ है, blank sheets वो class की दरा है, ठीक है, आप उस class के बहुत सारे objects बना सकते हैं, तो सब लोग बच्चे अपने-पने object बनाते हैं, exam में, यैसे कि मानलो, Rohan Air, Rohan ने बनाया एक अपना object, उसने question number 1 का answer किसी तरह से लिखा, question number 2 का answer किसी तरह से लिखा, एक मानलो, Shubham है, Shubham ने बनाया, फिर Divya ने बनाया, फिर Rohini ने बनाया, फिर बहुत सारे लोगों ने मानलो बनाया, तो सब ने अपने-पने objects बना लिए, same template को use करके, यानि कि जब वो exam paper बटा था, question paper, plus blank answer sheet, वो दोनों सबको same body थी, एक template बटी थ तो उसी तरह से वो template जो है, वो class होती है, जब मैं कहता हूँ new scanner, मैं कहता हूँ कि मैं अपना एक instance बनाना चाता हूँ, इस class का, what I mean by instance is, कि मैं अब इसका एक नया object बनाना चाता हूँ, और उसको मैं इस्तमाल करना चाता हूँ, जिस तरह से मैं एक blank answer sheet से एक नया submission मनाता हू उसी तरह, मैं scanner class का इस्तमाल करके एक नया object बनाता हूँ, और इस object को अपने हिसाब से use करता हूँ, कैसे use कर रहा हूँ मैं इस object को अपने हिसाब से, मैं इसके next train method को call कर रहा हूँ, मैं इसके next float को call कर सकता हूँ, अगर मुझे floating point numbers को add करना है, तो मैं इसी program को change कर दूँग और semicolon लगाँगा, और यहाँ पर int न दबा के, अब मैं float sum is equal to a plus b लिख दूँगा, और मैं in fact क्या करूँगा न कि comment out करके रखूँगा उस quote को, जो कि मैंने already लिख दिया था कि आप लोग उसको refer कर लो बाद में, ठीक है, अब इसको run करूँगा, तो मैं अब decimal point वाले number भी यहाँ पर add कर सकता हूँ, तो जो scanner class है हमारी, उसके अंदर बहुत सारे methods है, sc. आप करोगे तो यह देखो, बहुत सारे methods है, मुझे suggest कर रहा है कि कौन से इस्तिमाल आप करना चाहते हो, एक method हम लोग और देखेंगे, अब एक बात आपको बदाना चाहता हूँ मैं, वो यह होगा कि मैं आपर क्या करूँगा, मैं आपर print करूँगा कि एक number आया है input में, यानि कि मैं south यहाँ पर लिखता हूँ, मैं यह देखूँगा कि जो user ने input किया है, उसमें एक number आया है या नहीं आया है, तो मैं लिखूँगा sc.hasnextint, ठीक है, और मैं hasnextint method call करूँगा, और मैं काम करता हूँ, इसको एक bool variable में store कर देता हूँ, महलो मैं उसका नाम b1 रखता हूँ, मैं आपर लिखूँगा boolean b1 और is equal to, और मैं लिखूँगा sc.hasnextint, ठीक है, और मैं काम करता हूँ, इसको मैं comment out कर देता हूँ, मैं बस यह देखना चाहरा हूँ अभी यहाँ पर जितने भी statement से इनको मैंने comment out कर दिया, और मैं इसको ना नीचे ले जाता हूँ, एकदम नीचे, ठीक है, और यहाँ पर मैं इसको control x करूँगा, और एकदम नीचे ले जाँगा, और उपर का code मैंने सारा comment out कर दिया, आपको चलाना हो अगर, तो मैं दे दूँगा code सारा मैं भी सिर्फ यह दो lines execute कर रहा हूँ, यह मैंने comment out कर दिया, comments का मतलब क्या होता है, comments का मतलब कि यह चीज़ ignore करी जाएगी, java compiler द्वारा, java इसको बिल्कुल भी देखेगा ने, ignore कर देगा, ठीक है, java के लिए यह existing नहीं करता है, java यहाँ से सीधे इस line को process करेगा, ठीक तो taking input from the user, मैंने आपर क्या किया है, कि मैं आपर 45 लिख रहा हूँ, और मैंने enter मारा, तो देखो यहाँ पर यह true आ रहा है, कि हाँ भाई, 45 एक int है, वापस से अगर मैं इसी program को run करूँ, और मैं 45.643 ऐसे कर दूँ, तो नहीं हार, यह तो integer literal नहीं है, तो यह मना कर रहा है, ठीक है, at the same time, अगर मैंने यहाँ पर कुछ string डाल दी, कुछ ऐसे लिख दिया, तो यह भी false है, तो इसका इस्तेमाल कहां किया जाता है, इसका इस्तेमाल तब किया जाता है, जब आप किसी भी expression की validity को check करना चाते हो, आप यह चीज़ ensure करना चाते हो, कि यह आपके program में error ना सकते हो, अभी के लिए आप इस method को इतना use नहीं करोगे, आप ज्यादा तर use करोगे, nextint, nextfloat, और भी next के बहुत सारे methods है, यो कि आप खुद explore करो, मैं चाता हूँ आप उनको खुद से explore करो, अब अगर मान लो मुझे एक string के अंदर, पूरी की पूरी जो string है वो लेना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा, capital S से string, मैंने आप लोग को बताया था कि Java में string का special support होता है, string str is equal to, कुछ इस तरह लिखो, sc.next, अगर आप सिर्फ next लिख दो, और उसके बास south कर दो आप str को, और मैं उपर वाले यह जो मैंने लिखे हूँ, इनको मै comment out कर देता हूँ, तो मैं एक string input करा रहा हूँ user से और उसको print कर रहा हूँ, ठीक है, तो आप लोग देखना है, यहाँ पर होगा कि, एक चीज दिखाँगा आप लोग को मैं, अगर मैंने यहाँ पर Harry लिखा, तो बिलकुल मुझे Harry यहाँ पर print होके मिल रहा है, अगर मैंने good लिखा, तो मुझे good यहाँ पर देखो, print होके मिल रहा है, लेकिन एक चीज देखो, यहाँ पर क्या होगा, जब मैं Harry is a good boy लिखूंगा, तो सिर्फ Harry मुझे दिख रहा है, यह कहा गया, तो next जब आप use करते हो, तो next method क्या करता है, एक पूरा word जो है, उसको read करता है, और space होती है, तो नहीं करता है, उसके आगे का कुछ भी read, ठीक है, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आप अगर चाते हो, पूरी line read हो, तो आप next line कर रहा है, यह एक next line method है, मैं आप लिखता हूँ आप लोगों के लिए next line, इस method का use होता है, तो अगर अभी मैं आपर Harry is a good boy ल देखेंगे, अगर मैं Harry लिखोंगा तब भी आ जाएगा, तो अगर आपको एक word read करना है, तो next, वरना आप क्या करोगे, next line read करोगे, ठीक है, अगर आपको एक character read करना है, तो आप क्या करोगे, sc.next का استعمال करोगे, और उसके बाद एक care at function होता है, जो कि हम आगे देखेंगे अभी उसको मैं आप लोग को बिल्कुल भी बतागे, confused नहीं करना चाहता, तो हम लोग देखेंगे strings को जब हम लोग गौर से देखेंगे, तब हम लोग वहाँ पर पता लगाएंगे, कि किस तरह से हम लोग एक character को read कर सकते हैं, बट अभी के लिए आप ready हो चुके हो, काफी कुछ अच्छे अच्छे programs बनाने के लिए, तो या जाओ, programs बनाओ, must, notes ज़रू download करना, link description में डाल दूँगा, उसी के साथ साथ एक और बाद आपको बताना चाहता हूँ मैं, कि प्लेलिस से access नहीं करिए, तो उसको access कर लेना, और अगर हो सके, आपको time, अगर आपको लग ना, thank you so much guys for watching this video, and I will see you next time.